जय हिंद दोस्तों, मैं मोहम्मद मतीन, MODERN.CLASSES के यूट्यूब चैनल पर आपका स्वागत है। दोस्तों आज हम जो चैप्टर लेके आए हैं वो है भूगोल। भूगोल में आइए वन लाइनर क्वेश्चन की कुछ बात कर लेते हैं। पहला जो पॉइंट है वो क्या है देखते हैं। अंडमान निकोबार द्वीप समूह में द्वीपों की संख्या कितनी है? दोस्तों ये अंडमान निकोबार है कहाँ पर? बंगाल की खाड़ी में है। और देखा जाए तो इसमें 247 वर्तमान समय में है, लेकिन यहाँ पर 250 दिया है, इसका मतलब 250 है इसमें, क्योंकि कुछ ऐसे हैं कि जो डूबे हुए हैं। तो यानी कुल मिला के हमारे पास द्वीपों समूह की संख्या कितनी है? टू फोर्टी, टू फिफ्टी है, ठीक है। और अब बात करते हैं दूसरे पॉइंट की, भारत का कौन सा राज्य सर्वाधिक अभ्रक उत्पादन करता है? तो सबसे ज़्यादा अभ्रक उत्पादन के मामले में कौन सा है? बिहार राज्य है। अब बिहार की राजधानी क्या है? पटना है। तीसरा प्रश्न है, तीसरा पॉइंट है, जनसंख्या की दृष्टि से झारखंड की सबसे बड़ी जनजाति कौन सी है? संथाल जनजाति है, ठीक है ना। कौन सी जनजाति है? संथाल। निम्न से नर्मदा नदी का उद्गम स्थल क्या है? अमरकंटक। अमरकंटक कहाँ पर है? ये मैकाले की सबसे ऊंची चोटी है, यानी महादेव पर्वत जो है उसकी सबसे ऊंची चोटी है अमरकंटक, मैकाले, मैकाले सबसे ऊंची चोटी है अमरकंटक, अमरकंटक से यह निकलती है कौन? नर्मदा नदी। अब कहाँ जाके समा जाती है? अरब सागर में। भारत की तटरेखा कुल लंबाई कितनी है? तो 7500 किलोमीटर। देखिए भारत की, अ, खाली कहेगा भारत की तटरेखा की लंबाई कितनी है तो 6100 किलोमीटर। अगर कहेगा भारत की तटरेखा की कुल लंबाई कितनी है 7516.6 किलोमीटर, लेकिन यहाँ 7500 किलोमीटर दिया है तो मोटी मोटा इतना ही माना जाता है। और अगर आपको ज़्यादा याद करने का मन हो तो 7516.6 किलोमीटर एग्जैक्ट है, ठीक है। छठवां पॉइंट है, निम्नलिखित में से कौन सा बादल अत्यधिक तीव्र वर्षा के लिए उत्तरदायी होता है? कपासी वर्षा। दोस्तों याद रखिएगा, बहुत से काले बादल होते हैं, बहुत से एकदम कपासी की तरह होते हैं, तो जो काले बादल होते हैं उसमें वर्षा ज़्यादा नहीं होता है। सबसे ज़्यादा जो वर्षा होती है वो कहाँ से होती है? कपासी वर्षा से, ठीक है ना, यानी कपासी बादल से। शिवराय पहाड़ियाँ कहाँ अवस्थित है? तो याद रखिएगा शिवराय की जो पहाड़ी वो तमिलनाडु में है। निम्नलिखित में से राज्यों में से किस एक का जनसंख्या घनत्व सबसे कम है? दोस्तों हमारे भारत में 2011 जनगणना के अनुसार सबसे अधिक, सबसे कम जनसंख्या वाला राज्य है वो है अरुणाचल प्रदेश, जिसका है सत्रह, सत्रह व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर। सत्रह व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर यानी एक वर्ग किलोमीटर में सत्रह व्यक्ति। और वहीं सबसे अधिक की बात करेंगे तो बिहार होगा। बिहार में कितना है दोस्तों? 1106 व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर, यानी एक किलोमीटर में 1106 व्यक्ति। अब करते हैं 9 पॉइंट की बात। लक्षद्वीप में कुल कितने द्वीप हैं? 36। कितने हैं? 36 हैं। भारत में सर्वाधिक गेहूं उत्पादक राज्य कौन सा है? उत्तर प्रदेश। दूसरे नंबर पर पंजाब, तीसरे नंबर पर हरियाणा है। ग्यारहवां है, भारत के किस राज्य में सर्वाधिक जनसंख्या घनत्व पाया जाता है? देखिए अभी बात किया ना बिहार, तो बिहार में है। कितने हैं? 1106 व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर। बारहवां है, लौह अयस्क उत्पादन के लिए झारखंड का सर्वाधिक महत्वपूर्ण जिला कौन सा है? सिंहभूमि। ये कहाँ पर है? झारखंड में है, ठीक है। तेरहवां है, त्रिवेणी नहर में किस नदी से पानी आता है? गंडक नदी। गंडक नदी से जो पानी आता है वो कहाँ पर जाता है? त्रिवेणी नहर में। ये प्रश्न कई बार आते हैं, ध्यान दीजिएगा।
चौदहवां पॉइंट है, बिहार का विभाजन कर कौन सा नया राज्य बनाया गया? दोस्तों याद रखिएगा, एक नवंबर 2000 को झारखंड को बिहार, झारखंड के नया राज्य बनाया गया। कहाँ से काटकर? बिहार से काटकर झारखंड बनाया गया। ठीक है, झारखंड की राजधानी है रांची। पंद्रहवां पॉइंट है, जमशेदपुर किस नदी के किनारे अवस्थित है? स्वर्णरेखा नदी किनारे। निम्नलिखित में से कौन सा स्थान बिहार में वन्य जीवन के लिए प्रसिद्ध है? बोध गया। सत्रहवां, गुजरात की राजधानी कौन सी है? गांधीनगर। गांधीनगर क्या है? गुजरात की राजधानी है। अठारहवां पॉइंट है, भाखड़ा नांगल बांध किस नदी पर बनाया गया? सतलुज नदी पर। और सतलुज नदी पर दोस्तों और कई बांध है, जैसे भाखड़ा नांगल बांध हो गया, सरहिंद बांध हो गया, और कई परियोजना भी है। सरहिंद परियोजना हो गया, इंदिरा गांधी नहर परियोजना हो गया, कोल डैम परियोजना, तो ये सब कहाँ पर है? सतलुज नदी पर है। उन्नीसवां है, बिहार के मुख्य खाद्यान्न फसलें कौन सी है? चावल, गेहूं एवं मक्का। शुष्क भूमि के लिए सर्वाधिक उचित फसल कौन सी है? मूंगफली है। राजस्थान की राजधानी कौन सी है? जयपुर। इसकी स्थापना किया था सवाई जयसिंह ने। बिहार का कौन सा शहर झारखंड राज्य की राजधानी बना है? रांची। तेईसवां है, थार मरुस्थल में सबसे बड़ी खारे पानी की झील कौन सी है? सांभर झील। दोस्तों अभी हाल ही में ये बहुत फेमस हुआ है, मतलब बहुत ज़्यादा चर्चे में था, क्योंकि यहाँ पर कुछ पक्षियाँ जो थी वो मरी पाई गई थी, इसलिए ये सांभर झील से प्रश्न आ सकते हैं एज अ करंट अफेयर के रूप में। ध्यान दीजिएगा कहाँ पर ये, ये राजस्थान में। राजस्थान की कुछ प्रमुख झीलें हैं, जयसमंद, राजसमंद, डीडवाना झील, फतेह सागर झील और सांभर झील। ये सब कहाँ पर है? आपके राजस्थान में है। राजस्थान की राजधानी क्या है? अभी बात किया है, जयपुर। लाल रंग का दिखाई देने वाला ग्रह कौन सा है? मंगल ग्रह है। लाल रंग का ग्रह जिसे लाल ग्रह कहा जाता है वो कौन से ग्रह है? मंगल ग्रह। चूंकि इसमें आयरन ऑक्साइड की अधिकता पाई जाती है, इस वजह से इस ग्रह को लाल ग्रह भी कहा जाता है। और ये पृथ्वी की, सूर्य की जो परिक्रमा करता है दोस्तों, वो छह सौ सतासी दिनों में करता है। और सूर्य से बढ़ते क्रम में ये कहाँ पर है? चौथे स्थान पर। पहले स्थान पर बुध है, फिर शुक्र है, फिर पृथ्वी है, उसके बाद मंगल है। ठीक है। और इसी मंगल ग्रह पर दोस्तों विश्व की सबसे अधिक ऊंची चोटी यानी माउंट एवरेस्ट से तीन गुना अधिक ऊंची चोटी कौन सी है? निक्स ओलंपिया, जो कहाँ पर है? ओलिम्पस मोन्स नामक एक ज्वालामुखी पर्वत है जो कि मंगल ग्रह पर है, उसी पर है। तो सबसे ऊंची चोटी की बात करेगा तो निक्स ओलंपिया, सबसे अधिक ऊंची ज्वालामुखी पर्वत तो उसका नाम है ओलिम्पस मोन्स या ओलिम्पस मेसी। कहाँ पर है? मंगल ग्रह। तो इस हिसाब से अगर पूछा जाए सौरमंडल की सबसे अधिक ऊंची चोटी तो क्या हो जाएगा? निक्स ओलंपिया। ब्रह्मांड की सबसे ऊंची चोटी निक्स ओलंपिया। क्योंकि अभी और किसी चोटी की खोज तो हुई नहीं है, तो सबसे जो अधिक ऊंची चोटी वो कौन सी होगी? निक्स ओलंपिया हो जाएगी। लगभग 25 किलोमीटर की लंबाई में है, ऊंचाई पर है। पच्चीसवां देखते हैं, पृथ्वी और चंद्रमा के बीच स्थित अंतरिक्ष को किस नाम से जाना जाता है? सिस लूनर के नाम से जाना जाता है। यानी पृथ्वी और चंद्रमा के बीच जो स्थान होता है उसे बोलते हैं सिस लूनर। छब्बीसवां है पॉइंट, विश्व का सबसे ऊंचा ज्वालामुखी पर्वत कोटोपैक्सी कहाँ स्थित है? इक्वाडोर में। इक्वाडोर की राजधानी क्या है? क्विटो। ठीक है ना।
ट्वेंटी सेवन, एयर इंडिया का मुख्यालय कहाँ स्थित है? मुंबई में। सरिस्का पक्षी विहार कहाँ अवस्थित है? राजस्थान में। सरिस्का पक्षी विहार कहाँ पर है? राजस्थान। राजस्थान की राजधानी जयपुर। पृथ्वी की जुड़वा बहन कहे जाने वाले ग्रह का नाम क्या है? शुक्र ग्रह। शुक्र ग्रह को पृथ्वी की जुड़वा बहन इसलिए कहा जाता है क्योंकि यह आकार में लगभग पृथ्वी के बराबर है। और इसकी बात करते हैं तो इसे सुबह का तारा, सांझ का तारा, भोर का तारा या रात का तारा भी कहा जाता है। क्यों कहा जाता है? क्योंकि सुबह के समय ये पूर्व दिशा में और शाम के समय में ये पश्चिम दिशा में दिखाई देता है। इसे चमकता हुआ ग्रह भी कहा जाता है। क्यों? क्योंकि दोस्तों याद रखिएगा ये सूर्य के करीब है और इसमें कार्बन डाइऑक्साइड की मात्रा लगभग पंचानवे प्रतिशत पाई जाती है, इस वजह से ये चमकते हुए दिखाई देता है। और दोस्तों याद रखिएगा कि इसे जो है सबसे गर्म ग्रह भी कहा जाता है। क्यों? क्योंकि इसमें जो कार्बन डाइऑक्साइड की मात्रा इसमें सबसे अधिक है और सूर्य के करीब है, तो उसमें उसकी वजह से ये बहुत ज़्यादा गर्म हो जाता है। तो हमारे सौरमंडल का सबसे अधिक गर्म ग्रह कौन सा है? शुक्र ग्रह। यह सूर्य की परिक्रमा लगभग 226 दिनों में करता है। तीसवां है, त्रिवेणी नहर में किस नदी से पानी आता है? गंडक नदी से। इकतीसवां है, फल उत्पादन में भारत के विश्व में कौन सा स्थान द्वितीय स्थान है? बत्तीसवां है, कानपुर किस लिए प्रसिद्ध है? चमड़ा उद्योग के लिए प्रसिद्ध है। कुकी जनजाति के लोग कहाँ रहते हैं? मणिपुर में। मणिपुर में और भी जनजातियां हैं जैसे कुकी, मैठी, नागा, अंगामी, ये सब कहाँ पर है? मणिपुर की जनजातियां हैं। कुकी, मैठी, नागा और अंगामी। चौंतीस है, इंदिरा गांधी नहर कहाँ से निकलती है? हरिके बांध से। इंदिरा गांधी कहाँ से निकलती है? हरिके बांध से। पैंतीस है, नेशनल वुड फॉसिल पार्क कहाँ स्थित है? जैसलमेर में। जैसलमेर कहाँ पर है? राजस्थान में। अब बात करते हैं, और ये दोस्तों याद रखिएगा भारत का तीसरा सबसे बड़ा जिला भी है। भारत का तीसरा सबसे बड़ा जिला जैसलमेर। पांच सबसे बड़े जिले हैं कच्छ, लेह, जैसलमेर, बाड़मेर और बीकानेर। तीन सबसे जो बड़े जिले हैं वो कहाँ पर है? राजस्थान में ही हैं। और दो कहाँ पर है? एक तो हो गया कच्छ हो गया, दूसरा हो गया लेह जो लद्दाख में है। छत्तीस से प्रथम बार मंगल ग्रह पर उतरने वाला अंतरिक्ष यान कौन सा था? पाथ फाइंडर। जो पहला मंगल ग्रह पर उतरने वाला अंतरिक्ष यान था वो कौन सा था? पाथ फाइंडर था। थर्टी सेवन है, भारत में कितने राज्य तटरेखा से लगे हैं? उन्नीस राज्य हैं, सॉरी नौ राज्य हैं। कौन कौन से हैं? ऊपर से आते हैं, बाएं तरफ से देखते हैं। पहला है गुजरात, दूसरा है महाराष्ट्र, तीसरा है गोवा, चौथा है कर्नाटक, पांचवा है केरल। तो पश्चिमी घाट में पांच राज्य हो गए। और आइए पूर्वी घाट की बात करते हैं। नीचे से तमिलनाडु है पूर्वी घाट में और पश्चिमी घाट दोनों में आता है, लेकिन वो एक ही राज्य कहलाएंगे। तो तमिलनाडु हो गया, उसके बाद आते हैं आंध्र प्रदेश, फिर उड़ीसा और पश्चिम बंगाल। ठीक है। और दोस्तों याद रखिएगा तमिलनाडु एक ऐसा राज्य है जो कि दोनों दोनों तरफ है, पश्चिमी घाट और पूर्वी घाट दोनों तरफ है। ठीक है ना। तो कुल नौ राज्य हैं जिसकी लंबाई है लगभग इकसठ सौ किलोमीटर। अड़तीस से संगमरमर की भूमि के नाम से प्रसिद्ध है। इटली को संगमरमर की भूमि कहा जाता है क्योंकि वहाँ पर जो है संगमरमर की भूमि यानी संगमरमर के पत्थर अधिक अत्यधिक पाए जाते हैं। उदयपुर की जवारा खाने, ज्वारा यहाँ पे होना चाहिए आधा ज, तो जो उदयपुर की ज्वारा खाने किस खनिज के उत्खनन के लिए प्रसिद्ध है? जस्ता के लिए।
चालीसवां है, महासागरीय एवं महाद्वीपीय परतों में से किसके आधार पर अंतर पाया जाता है? घनत्व के आधार पर। कैसे पता लगाया जाता है कि महासागरीय परत है महाद्वीपीय परत है? तो दोस्तों इसको कैसे पता लगाया जाता है? घनत्व के आधार पर। दोस्तों ये रहा हमारा आज का लास्ट प्रश्न, चालीस प्रश्न है। दोस्तों वन लाइनर प्रश्नों का इसी तरीके से मेरे साथ देखते रहिएगा और इसी साथ मेरा साथ देते रहिएगा। अगले वीडियो का इंतजार कीजिए, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।